आप देखिए जब प्रोसेसर क्रियेट करते हैं तो हर एक कोर उस प्रोसेसर का हर एक कोर एकल नहीं हो था कुछ-कुछ कोर्स वाल्टेज और पावर पर डिफर करता है जिसके वज़े से उसे बूस्ट इन पॉफुमेंस मिलता है तो IC कोर्स आइडेटिफियो करके जारा सी ज़्यादा इंस्ट्रेक्शन इस कोर्स को दिया चाहे ताकि आप्टिमेसेशन इन पॉफुमेंस आए नमस्का दोस्टो वेल्का बाक टू अन्दर एपिसोड इससे बात करेंगे विंडो स्टेंट का जो नया अपडेट है नमबर 2019 का अपडेट आ गया है एक हफता हो गया तो इससे आपको इंस्टाल करना चाहिए यह नहीं क्या क्या है उसका अड्वाइंडिजस एक लाइट ड़मो ऑफ इंस्टालेशन ऑफ इस अपडेट कितना टाइम लेता है इस वीडियो में कबड़ी डिजल से देखेंगे अपडेट इस वीडियो तोदो चुब पहले वृटियो टोफिके ची जो कई इशु सिता इसका प्रवाब डेल जो था में इक अपडेट में उसका सारे सिका इस नए व्डेट परहें आमबर का पैट में है what I personally felt is जब मैं restart किया after update तो ये कम समय में restart हो गया और उसके बाद ये जो install शुर जो time है 5-10 मिन्स लिया complete install होके restart होने में पिछला जो update था make update ओ install होने के लिए around 1 रो लिया था as complete that this is much faster जल्दी restart हो गया और Windows भी करता है कि अगर आप पिछला जो make update स्किप कर दिया तो ये update नॉर्मल टाइम लेगा अगर वो install कर दिया make update अर्ड़ी install ले तो within 5-10 मिन्स ये update हो जाएगा और Windows का दिया कि आपको 30 महिने का support मिलेगा अगर आप यूज करते हैं Enterprise Edition, IoT Enterprise Education Edition of Windows 10 ये जो नया update है इसमें दो न्यूफ फीचर से Key Rolling and Key Rotation ये बहुत ही important है Windows में क्या है कि आप अपने Drive प्रोटक कर सकते हैं BitLocker यूज करके या MDM Mobile Device Management with Azure Active Directory इसे यूज करके आपना Drive प्रोटक कर सकते हैं तो जब आप Recurvy Password यूज करके ये दो फीचर से अपडेट पे है Next Update है TLS 1.3 मतलब Transport Layer Security Transport Layer Security मतलब जब आपका Computer एक Network पे होता है मतलब Internet या Internet यहाँ पे होता है तो Communication Security Provide करने के लिए कुछ Cryptographic Protocols है इसे बोलते है Transport Layer Security इसका एक Experimental Implementation पे इस Update पे किया गया है आप देखिए जब प्रोसेसर क्रियेट करते हैं तो हर एक Core उस प्रोसेसर का हर एक Core एकल नहीं होता कुछ-कुछ Course वल्टेज और पावर पर डिफर करता है जिसके वज़े से उसे Boost in Performance मिलता है उस Course को तो IC Course आइडेटिफिय करके जाद से ज़दा इंस्ट्रेक्शन्स इस Core को दिया जाए ताकि Optimization in Performance आए Intel का Turbo Boost Technology 3.0 को यूज़ करके Operator System यह Decid कर पाता है कौन सहे Fastest Core तो मुस्कल से मुस्कल Information यह Task ऐसी Core को दिया जाए ताकि Operator System और Applications का Performance भी बड़े और Reliability भी बड़े एक और अपडेट है कि अगर आप वीडियोस पर Narrator या कोई Assistive Technology यूज़ करते हैं तो इनको कहां पुरे Function की Locate किया गया है और उसका Status क्या है Locked है या Unlocked है उसका Status Narrator और Assistive Technology इसको मिल जाएगा because of this new update इसके अलावा Desktop Analytics और Microsoft Connected Cache और Windows Windows Sandbox का अभी अपडेट है इस जल नया वर्षन पर सब्सक्राइब जल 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 एज नया वर्षन अपडेट कर ले अपने सिस्टेम पर इस वीडियो मितना ही वीडियो चलागा तो लाइक करे शेयर करे डूस अप्रमी चैनल थांक्यू जैहिन वंते मात्रा चली दखते हैं एक like demo of the installation of this update उसके लिए आप Windows update पर जाएए वहां पर क्लिक करें download and install this update उसलों को क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं पहले update डाउनलोड करेगा उसके बाद अपडेट डाउनलोड करते ही installation start हो जाएगा installation 100% हो गया तो next step प्हें आप से बोलेगा system retract करें उसके लिए restart now button klik करें klik करते हैं आप देख सकते है रिस्टारट हो रहा है system install करके restart होने के लिए completely 2 to 3 minutes लगेगा आप wait करें को यह बिद्वीन दो बर रीष्टाथ होगा फाइल ले आप देख सकते हैं आपका अपडेट इंस्टेल होके कमडेट हो गया है वर्शन भी अपडेट हो गया इंस्टेलरेशन हिस्ट्री पर आप जाके चेक कर सकते हैं कि आपका अपडेट इंस्टेल होके नहीं इस वीडियो वितना ही वीडियो चलागतो लाइक करे शेयर करे डू सब्सक्राइब चैनल थांक्यू जैहिन वंते मात्रम